अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन लबाना मत भूला जिसे साइलन्ट रखने का फैसला इसलिए लिया गया, ताकि दुनिया में कोई भी इसे देखकर इस फिल्म से रिलेट कर पाए, और इस फिल्म का सबज़क भी ऐसा है, जिसे किसी भी देश का इंसान समझ सकता है, चाहे वो किसी भी कल्चर को बिलॉंग करता हो, ये बारा मिन जिसके बाद वो अपने आपको entertain करने की कोशिश करने लगता है। जिसके बहुत देर तक चलती हैं पर जैसा की हमने expect किया था उस गरीब बच्चे के पास उतने खिलोने नहीं थे जितने उस अमीर बच्चे के पास है। जिसके बाद से परेशान होकर वो अमीर बच्चा उस पतंग को गिराने की कोशिश करने लगा। जब वो पतंग को गिराने में नाकामियाब रहा तो उसने अपने घर में रखी एर गन से उस पतंग पर गोली चला दी और दूसरे बच्चे की खुशी उसने कुचल दी। तो दो बच्चों के बीच का एक मासूम कॉम्पिटिशन लगता है पर फर्क उन दोनों बच्चों की नियत में है। से हार कर वो अमीर बच्चा अकेले अपने घर में बैठा रहा और शायद उसे अपने किये पर पच्चतावा भी होने लगा। ये फिल्म वियतनाम वार के दोरान बनाई गई थी और कई लोग इस फिल्म को एक अंटी वार फिल्म की तरह भी देखते हैं। जहां वो अमीर बच्चा अमेरिका के उस दोर के जुल्म को दिखाता है और वो गरीब बच्चा वियतनाम की जिन्दा रहने की लड़ाई को इस फिल्म को भारत के आजादी की लड़ाई से भी कंपेर किया जाता है। जहां ब्रिटिश राज के हर जुल्म के बावजूद भारत के लोग लड़ते रहें और अंत में उनकी पतंग के गिरने के बाद भी वो उस जंग को जीत गए। हमारे व्यूवर्स के डिमांड पर हमने फीचर फिल्म के साथ साथ शॉर्ट फिल्म को एक्स्प्लेइन करना भी शुरू किया है क्योंकि हम आपके लिए वो शॉर्ट फिल्म लाना चाहते हैं जो फीचर फिल्म की तरह ही बहतरीन है। अगर आप किसी शॉर्ट फिल्म को एक्स्प्लेन करमाना चाहते हैं तो आप उस शॉर्ट फिल्म का नाम या लिंक कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं.